Hello everyone, this is Doctor Akshay. Welcome to INHEAD classes. Today I am going to start with a very interesting chapter and that is chemical coordination and integration. तो बिना समय गवाते हुए हम स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं हम chemical coordination and integration. सबसे पहले हमें पता करना होगा कि इसका मतलब क्या है। तो हम इसके नाम को पता करते हैं कि कोऑर्डिनेशन का आखिर मतलब होता क्या है। अगर आप इसका मतलब देखते हैं तो हमें पता चलता है कोऑर्डिनेशन का मतलब होता है तालमेल बिठाना। आप समझ रहे हैं, तालमेल बिठाना है अगर बॉडी में तो काफ़ी चीज़ें होती हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। Chemical Coordination के अंतर्गत हम दो तीन चीज़ों का बहुत इंपॉर्टेंट महत्व देखते हैं। हार्मोन्स का इंपॉर्टेंट रोल है इसमें, और नर्वस सिस्टम का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं, और ग्लैंड भी मैं आपको इसी में पढ़ाऊंगा। तो अगर हम बात करें कि नर्वस सिस्टम कैसे इसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो जो जो नर्वस सिस्टम होता है उसमें आप आपने you must have heard about the motor and the sensory nerves. Motor और सेंसरी नर्व्स का मतलब क्या है, आपने सुना होगा, आपने देखा भी होगा कि अगर आप कहीं जाते हैं और आपको कोई चोट लग गई, just suppose if you are met with an accident और आपको कोई चोट लगी, कोई इंजरी हुई, तो सबसे पहले सिग्नल कहाँ से, आपके हाथ में जैसे चोट लगी, अगर यहाँ पे मेरे चोट लग गई है तो सिग्नल यहाँ से, जैसे मैंने ऐसे मारा, मुझे यहाँ से सिग्नल गया कहाँ पे, मेरे ब्रेन में, यानी C M C N S, central nervous system. आपने सुने होंगे दो होते हैं, पेरिफेरल और सेंट्रल। तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में जाएगा सिग्नल कि भाई आप हाथ हटा लो, आपको चोट लग रही है। मतलब जाएगा सबसे पहले तो ब्रेन क्या कहेगा, अब तुम्हें हाथ अपना वहाँ से हटाना है या तुम्हें चोट लग चुकी है वहाँ पे, तो हाथ हटाओ, वहाँ हाथ मत रखे रहो जहाँ पे तुम्हें कोई हर्ट कर रहा है या मार रहा है, कोई भी चीज़ हो, ठीक है। तो यहाँ हो गया, तो ये भी कोऑर्डिनेशन है कि नहीं है कि हाथ ने बताया, मतलब जो मोटर नर्व्स है वो लेके गई सिग्नल, और सॉरी जो जो सेंसरी नर्व्स है वो लेके गई सिग्नल, और मोटर नर्व्स फिर से लेके आई कि अब तुम्हें हाथ हटाना है। तो इस बारे में हमने पता किया, ठीक है। अब हम पता करेंगे केमिकल क्या होता है, मतलब Chemical Coordination से कैसे होगा, हार्मोन्स कैसे करेंगे। तो हार्मोन्स को बेसिकली हार्मोन्स होते क्या हैं, सबसे पहले हमें ये पता करना होगा। अभी इस वीडियो में आपको केवल इतना ही बताऊंगा कि हार्मोन्स एक्चुअली होते हैं क्या। आपको पता है हार्मोन्स एक सब्सटेंसेस का फॉर्म होते हैं। आप ये याद रखिए कि हार्मोन्स जो होते हैं बहुत ही मिनिमल अमाउंट में रिलीज होंगे और इनके काम काफ़ी ज़्यादा बड़े होते हैं, जो कि ग्लैंड्स को मैं आपको अनदर वीडियो में भी समझाऊंगा। तो हम देखते हैं कि जो अपने ग्लैंड्स हैं उनके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे बेसिकली, ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। मैंने आपको दो चीज़ें बताई, इसमें दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, नर्वस सिस्टम इंपॉर्टेंट है और ग्लैंड्स वगैरह आती हैं जिसके लिए हार्मोन इंपॉर्टेंट होते हैं। हार्मोन सब्सटेंसेस होते हैं, ये भी मैंने आपको बताया, तो कीप that in mind. सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपनी endocrine gland, ठीक है। Endocrine gland बेसिकली आप इनको तीन तीन ही ग्लैंड याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आपको बाद में जब आप पढ़ते जाएंगे तब मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो endocrine gland से बात करते हैं, एंडोक्राइन, एक्सोक्राइन और heterocrine gland, ठीक है। तो इन ग्लैंड को हम पढ़ेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो उससे भी जो इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट हैं स्टूडेंट हैं उससे भी आपको बहुत हेल्प मिलेगी। लाइक अगर आप देखें जो endocrine gland होती है उसको हम क्या भी बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं अंतःस्रावी ग्रंथियाँ। अंतः का मतलब क्या होता है? अंदर, स्रावी का मतलब सिक्रीशन, जो रिलीज करती हैं, ठीक है। तो ये क्या करेंगी, ये ग्लैंड होती हैं। ग्लैंड में आपको पता है बॉडी किससे मिलके बनी है, किससे मिलके बनी है? सेल्स से। सेल्स क्या होती है? बॉडी की यूनिट। तो यूनिट होगी, तो यहाँ भी ये जो लिखा हुआ है, ये ये जो है इसमें लिखा हुआ है एंडोक्राइन, ये एक पार्ट होगा, माय आ, मतलब ये एक पार्ट होगा, इसमें का क्या होगा, काफ़ी सारी सेल्स से मिलके बना होगा। जब सेल्स से मिलके बना होगा, वो सेल्स काफ़ी सारा सिक्रीट करेंगी अपना सब्सटेंसेस, और वो सब्सटेंसेस क्या होंगे, mostly are known as the hormones, ठीक है। तो जो हॉर्मोन्स होंगे वो यहाँ से सिक्रीट होंगे। तीन ग्लैंड आपको बताई है मैंने, अंतःस्रावी इसको बताया था, इसका नाम अंतःस्रावी क्यों बोल रहा हूँ मैं, बार बार रिपीट कर रहा हूँ इस चीज़ को। अंतःस्रावी, अंतः और स्रावी मतलब रिलीज करना, मतलब अंदर ही अंदर, बिना डक्ट के कोई भी। तो बिना डक्ट के मैंने बोला, please keep that in mind, मैंने बिना डक्ट के बोला, तो ये ग्लैंड कौन सी होगी? Ductless gland. Ductless gland क्या होती हैं? Glands which secrete their secretion directly in the blood without any help of duct, ठीक है। ये मैंने बताया, कोई भी डक्ट की इन्हें जरूरत नहीं होगी, ये डायरेक्टली सिक्रीशन कहाँ करेंगी? ब्लड में, ठीक है। फिर मैंने बताया था exocrine gland. एक्सोक्राइन में क्या होगा, एक्सोक्राइन को क्या बोलते हैं? बाह्य स्रावी ग्रंथियां, ठीक है, बाह्य स्रावी। इसको पढ़ने से पहले आप इसके एग्जाम्पल देख लीजिए, काफ़ी सारे एग्जाम्पल मैंने लिखे हुए हैं, मैं हट जाता हूँ फिर दिखा रहा हूँ। ये जो एग्जाम्पल है थायराइड ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड और सो ऑन लिखा है, क्योंकि काफ़ी सारी ग्रंथियाँ होती हैं। थायराइड ग्लैंड होती है, पिट्यूटरी ग्लैंड होती है, पीनियल ग्लैंड होती है, थाइमस ग्लैंड होती है, एड्रीनल ग्लैंड होती है, तो काफ़ी सारी ग्लैंड है, वो later on I discuss about it, ठीक है। जब एक्सोक्राइन की बात करें, एक्सोक्राइन में मैंने बताया बाह्य स्रावी, ये कैसा करेंगी? बाह्य मतलब बाह्य स्राव, मतलब बाह्य मतलब होगा तो बॉडी के अंदर ही, लेकिन इनमें क्या होगा, directly they they will not pour the secretion in the blood directly. I am saying this, I am repeating it कि ये ब्लड में डायरेक्टली अपना सिक्रीशन पोर नहीं करेंगी। ये कैसे करेंगी? Through the through the capillaries. आपको समझ में आ रहा होगा कैपिलरीज, ठीक है। तो ये कैपिलरीज में करेंगी। कैपिलरीज में जब ये करेंगी अपना सिक्रीशन, तो आपने देखा होगा मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल क्या लिखा है, आपने you must have heard about this name, salivary gland. Salivary gland को आ, का आपने नाम सुना होगा। जब मैं आपको वो बताऊंगा डाइजेशन, प्लीज़ कमेंट करिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आए कि डाइजेशन सर पढ़ाइए, तो मैं डाइजेशन जब बताऊंगा आपको तब आपको पता चलेगी कि सलाइवरी ग्लैंड होती क्या है, सलाइवा होती क्या है। बेसिकली अगर हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं तो सलाइवा क्या होती है? लार। लार किस चीज़ में इंपॉर्टेंट होती है, काफ़ी सारे फंक्शंस करती हैं, चाहे वो ड्राइनेस को हटाना हो मुँह से, अपने माउथ यानी बकल कैविटी से अगर हम बात करें, या फिर काफ़ी सारे डाइजेशन में भी हेल्प करती है, एंजाइम्स पाए जाते हैं, काफ़ी चीज़ें, वो उसके डीप में मैं नहीं जाऊंगा इस चैप्टर में। तो सलाइवरी ग्लैंड का मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल लिखा है, आपने देखा होगा। ये जो सिक्रीशन होता है ये काय के थ्रू होता है? डक्ट्स होती हैं बेसिकली, इनमें डक्ट्स होती हैं, जैसे बार्थोलिन डक्ट हो गई, और स्टेंसन डक्ट हो गई, जिसे स्टेंसन नलिकाएं, बार्थोलिन नलिकाएं बोलते हैं, ठीक है। तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और लीवर, लीवर ने लीवर में भी आपने देखा होगा जो बाइल होता है, बाइल जूस, जिसे पित्त, I think पित्त जूस बोलते हैं, पित्त रस बोलते हैं जिसे, ठीक है, पित्त रस बोलते हैं, जो कि बॉयल बाइल जो जूस होता है वो कहाँ से, कहाँ उसका फॉर्मेशन होता है, बेसिकली होता तो फॉर्मेशन उसका लीवर में है, बस स्टोर कहाँ होता है, स्टोर कहाँ होता है आप लोग को पता होगा कि स्टोर होता है ये जो होता है गॉल ब्लैडर, गॉल ब्लैडर में ये ये अपना वो होता है स्टोर। तो गॉल ब्लैडर की बात हम बाद में करेंगे, वो डाइजेशन में हो जाएगा हम हम लोग का कंप्लीट। गॉल ब्लैडर में हम उसकी बात करेंगे क्योंकि काफ़ी सारी जो कैपिलरीज का नेटवर्क होता है, काफ़ी सारा नेटवर्क आपको ऐसा देखने को मिलेगा। ये जो होता है ये हमारा, मान लो, I am sorry क्योंकि मेरी आर्ट इतनी अच्छी नहीं है, तो आप देखेंगे कि ऐसा अपना होता है, ऐसा अपना लीवर होगा, ठीक है। ये जो होगा लीवर होगा, आप अपना ऐसा, मैं हट जाता हूँ, आपको देखने को मिलेगा। ये जो लीवर है, लीवर में यहाँ पे सिक्रीशन हो रहा है, मान यहाँ पे इसका फॉर्मेशन हो रहा है। यहाँ पे एक ऐसी पोटली टाइप की चीज़ होती है, इतना मान लीजिए, I am sorry if I am making it, हाँ, तो यहाँ पे कोई चीज़ है, वहाँ पे आप देखेंगे गॉल ब्लैडर में ये इसका सिक्रीशन हो रहा है, यहाँ पे ये कलेक्ट होता जाएगा। तो बेसिकली कलेक्ट किस चीज़ के थ्रू होगा, अब डायरेक्टली तो होगा नहीं, ब्लड के थ्रू तो होगा नहीं, तो ये कहाँ पे सिक्रीशन करेगा उसका, किसके थ्रू, यहाँ पे कैपिलरीज होंगी काफ़ी सारी। I hope you must have heard about the capillaries name. तो यहाँ पे कैपिलरीज होंगी, उनके थ्रू ये क्या करेगा, इसका सिक्रीशन करवाएगा, ठीक है। तो कैपिलरीज की हमने बात कर ली है, अब हम बात करेंगे अपनी थर्ड ग्लैंड की, which is also very important. तो आप देख सकते हैं ये जो है, मैं सबसे बता देता हूँ, सॉरी, heterocrine gland हम अगर हम देखें तो heterocrine gland में क्या होता है, हेटेरोक्राइन, हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स देखें तो मिश्रित ग्रंथि बोलते हैं, बहुत हेल्पफुल है ये नाम भी। तो मिश्रित ग्रंथि मतलब क्या है, मैं ये सोच रहा हूँ कि इसका मतलब क्या हो सकता है। तो आपने ऊपर देखा कि जो endocrine gland है और एक्सोक्राइन, ये दोनों की भूमिका निभाता है, ठीक है, दोनों के रोल प्ले करेगा heterocrine gland. हेटेरोक्राइन बता रहा हूं मैं, दोनों की भूमिका प्ले करेगा, मतलब दोनों के रोल प्ले करेगा, एक्सोक्राइन पार्ट भी होगा उसमें और एंडोक्राइन पार्ट भी होगा। What am I saying is it has it is having the two characters like exocrine characters and endocrine character. Exocrine characters अगर इसमें हैं तो फिर ये क्या करेगा, काफ़ी सारे जूसेस होते हैं जैसे एंजाइम्स होते हैं और डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं, वो सिक्रीट करेगा बेसिकली ये, ठीक है। और एंडोक्राइनोलॉजी की अगर हम बात करें इसी के अंदर, तो ये क्या करेगा, एंडोक्राइन से हार्मोन सिक्रीट करेगा बेसिकली, ठीक है। हार्मोन जब ये सिक्रीट करेगा तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स लिख रखे हैं, जैसे कि पेंक्रियाज है, टेस्टिस एंड ओवरी है। उसके बारे में मैं डीप बाद में जाऊँगा पेंक्रियाज एंड ओवरी के बारे में, जब इस वीडियो को और मतलब ज़्यादा एक्सटेंड हो जाएगी वीडियो, इसलिए मैं ज़्यादा अभी नहीं बता रहा हूँ, केवल introduction मैंने आपको इसमें बताया है। If you like this video, then make sure to subscribe this channel and hit that notification bell so that whenever we upload a new video, you could get the notification of it, of it. Thank you.